रंजन सर ने कहा कि मुझे उड़िया नहीं आती, तो उन्होंने इसलिए इंग्लिश, अंग्रेज़ी का माध्यम चुना। और लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत सारे उड़ियाओं के साथ बहुत समय से रहा हूँ और उसमें से प्रकाश जी ने बहुत प्रकाश डाला है मेरी इस भाषा पे, तो मैं भाव को बहुत अच्छे से समझता हूँ और भाव ही सबसे ज़रूरी चीज़ है मुझे लगता है किसी भी कार्य को करने में। तो उस पूरे भाव के साथ जब ये एजुकेशन कॉन्क्लेव सीज़न टू हो रहा है, वो भी आर्गस द्वारा आयोजित, तो उस पूरे भाव को मेरा नमन और आप सबका बहुत बहुत आभार। आ, मैं अपने वक्तव्य को पूरी तरीके से कोशिश करूंगा कि जितना हो सके हिंदी में करूं, और यहाँ ऐसा कोई जिसको हिंदी नहीं आती है वो अपना हाथ खड़ा कर दे, इसका मतलब सबको आती है। अगर हाथ नहीं खड़ा हो तो इसका मतलब आती है, आ, वरना आप मेरी बात नहीं समझ पाते। मैं सुबह से सारे वचन सुन रहा था और आ, कल जब मेरे पास पूरा नोट आया कि आज इस कॉन्क्लेव में कौन-कौन आ रहा है, तो ख़ास तौर पे मेरी नज़र गई नताशा जी के प्रोफाइल पे और उसमें मैंने देखा Instagram. तो चलते वक्त कल मैंने अपनी बिटिया से कहा कि भाई कल मैं किसी से मिलूंगा जो Instagram में है, तो उसकी खुशी का ठिकाना है ना। तो 11 साल की स्कूल जाने वाली एक बच्ची है जो अब उम्र के उस पड़ाव पे आ गई है कि जहां उसको आईफोन का लेटेस्ट वर्जन चाहिए। ना सिर्फ उसके लिए चाहिए, हमारे लिए भी चाहिए, क्योंकि उसको अपने दोस्तों को भी बताना होता है कि भाई देखो हमारे घर में सबके पास आईफोन का लेटेस्ट वर्जन है। और मैं समाज के उस युग से आता हूँ, उस समय से आता हूँ जब मेरे पास आखिरी फ़ोन ब्लैकबेरी था, और उसके बाद कई सालों बाद जब मैं आईफोन पे आया तो मुझे बड़ी मुश्किल हुई। तो जब मैंने उसे बताया Instagram से कोई आ रहा है, तो बाकी दोस्त उसके बात करते हैं Instagram पे, स्नैपचैट पे। मैं नहीं हूँ इन माध्यमों पे, लेकिन जो कार्य अब मैं करता हूँ किताबों के माध्यम से वो बिल्कुल सोशल मीडिया ड्रिवन है, वो बिल्कुल सोशल प्लेटफॉर्म है। और सुबह से जो कुछ बात हुई मैं उन, उनको, आ, उनको सामने रखते हुए आपको कुछ कहानियाँ सुनाता हूँ और कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो शायद आपकी जिज्ञासा के लिए बड़ी महत्वपूर्ण हो। तो पहली कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ एक स्कॉटिश महिला जो कि एक आर्टिस्ट थी, चित्रकार थी, और भुवनेश्वर में आके अगर चित्रकारी की बात ना करो तो बात पूरी नहीं होगी। उनका नाम मिलैन श्मिल्ट है। अगर आप सब गूगल करें, मैं आपको मौका दे रहा हूँ अपने फ़ोन उठाने का और गूगल करने का। एलान श्मिल्ट, एलान श्मिल्ट एक स्कॉटिश क्रॉप जीन ऑर्गेनाइजेशन के पास गई जो कि क्रॉप के ऊपर यानी खेती के ऊपर काम करते थे, और उन्होंने खेती के जीन्स, जो जीन्स होते हैं उनको एनालाइज किया।
और एरिक एलन श्मिल्ट ने उसके बाद जो चित्र बनाए वो आज की तारीख में इस दुनिया में सबसे खूबसूरत चित्रों में से कहे जा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जीन्स का एक ऐसा पैटर्न दिया जो कि साइंटिस्ट को भी नहीं पता था। यानी उन साइंटिस्ट की भी लर्निंग हुई जो जीन्स के महारथी थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्रिएटिविटी ऐड करी, उसमें आर्ट ऐड करी, किसी और को लेके आए जो बाहरी दुनिया से आया था। वरना सोचिए, जो किसान साइंटिस्ट होते हैं, जो क्रॉप साइंटिस्ट होते हैं, उनके लिए एक आर्टिस्ट के साथ बात करना दो अलग-अलग ज़मानों से आते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे आ, दो, दो अलग पहलुओं की बात हो रही हो। तो पहली कहानी। दूसरी कहानी दिल्ली जिस शहर से मैं आता हूँ, और ये कहानी है डॉक्टर मधुमिता पुरी की, जो एम्स में काम किया करती थी, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट थी और एक ऐसे डिपार्टमेंट में थी आज से 40 साल पहले जहाँ पर डिसेबल्ड, यानी वो नवजात शिशु जो डिसेबल्ड होते थे, कोई अपंग होते थे, किसी का एक पैर नहीं था, हाथ नहीं था, उनको छोड़ दिया जाता था। तो वहाँ से मार्मिकता के साथ उन्हें समझ में आया कि इन बच्चों का होगा क्या। तो उन्होंने एक संस्था चालू करी जहाँ पर इन बच्चों की देखरेख होने लगी। लेकिन जैसे जैसे बच्चे बड़े हुए, इनको ये समझ में आया कि इनको जॉब भी देनी होगी, स्किल्स, future ऑफ वर्क, और उस सोसाइटी के उस सेगमेंट के लिए जिस पे शायद हम ध्यान नहीं देते। तो डॉक्टर मधुमिता पुरी ने दूसरी एक और प्रॉब्लम को उठाया, जो कि जो मैंने अभी एक टॉफ़ी खाई यहाँ पे, एल्पेनलीबे रखी थी शायद, या पार्ले की कोई टॉफ़ी थी। उन्होंने देखा कि हम बच्चों को सबसे पहले टॉफ़ी देते हैं, लेकिन टॉफ़ी का रैपर फेंक देते हैं, और वो रैपर जाता कहाँ है? आपके मेरे पानी के उन स्रोतों में जहाँ जाके वो फंस जाता है। तो उन्होंने दो प्रॉब्लम्स को क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट दोनों को साथ लेके आई, और इन्होंने उन डिसेबल्ड लोगों को एक ऐसा माध्यम दिया जिससे ये टॉफ़ी के जो रैपर हैं उससे कपड़ा बनाया जा सके। और आज वो एक संस्था चलाती हैं जो कि है एनजीओ, लेकिन किसी से ग्रांट फंड नहीं लेते, वो अपने आप खुद से सेल करते हैं। तो skilling at work and using creativity and wisdom to do something meaningful, that's the second story. तीसरी कहानी सबकी बड़ी पसंदीदा कहानी, खासतौर पर जेन जी को शायद ये ना पता हो। कितने लोगों ने यहाँ शोले नहीं देखी? शोले मूवी कितने लोगों ने यहाँ शोले नहीं देखी? जैसे मैं हिंदुस्तान में पूछूं कितने लोग सचिन तेंदुलकर को नहीं जानते, शोले भी कुछ ऐसा ही है। शोले सिर्फ कहानी जय और वीरू की नहीं थी, शोले कहानी ऐसी कई दोस्तों की थी जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है उस फिल्म के डायरेक्टर रमेश सिप्पी का। रमेश सिप्पी 25 साल के थे, उससे पहले 7 साल पहले वो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स गए, जहां वो इकोनॉमिक्स की पढ़ाई करने गए। उनके फादर जीपी सिप्पी एक बड़े एस्टेब्लिश्ड प्रोड्यूसर हुआ करते थे बॉलीवुड के, और सबने कहा अरे रमेश सिप्पी ये क्या पिक्चर बनाएगा, इसको तो क्रिएटिविटी के बारे में कुछ पता ही नहीं है, इतना रईस इसका फादर है, ये जो चाहेगा कर लेगा। सो मच सो कि जब जौहर साहब के पास उनको भेजा गया, जब वो जौहर इन गोवा बना रहे थे, तो उन्होंने रमेश सिप्पी को भगा दिया कि तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम, तुम, तुम्हारे पिताजी इतने बड़े इंसान हैं कि तुम जहाँ चाहते हो, जो करना चाहते हो, 23-24 साल पे कोई मूवी नहीं बना सकता।
मैं आपको बता दूं, शोले से पहले उन्होंने दो और बड़ी कमाल की पिक्चरें बनाई थी जो कि सिल्वर जुबली और गोल्डन जुबली पहुंची थी। उनके नाम आप खुद ढूंढ लीजिएगा, लेकिन मैं शोले की कहानी आपको सुनाने जा रहा हूं। मुझे लगता है इस बहाने आप शायद अपना फ़ोन छोड़ेंगे थोड़ी देर के लिए, क्योंकि फ़ोन जो है हमारी एजुकेशन का सबसे बड़ा दुश्मन भी बन गया है। वो पढ़ाता तो है हमें, लेकिन हमें एक अलग से जुनून में भी डालता है। तो शोले की कहानी रमेश सिप्पी की कहानी है, जब वो 25 साल के थे और उन्होंने शोले जैसी पिक्चर बनाई। आप सबको बता दूं, 70 एम एम की वो पहली पिक्चर थी, 70 एम एम ब्रॉड। शोले एक ऐसी पिक्चर थी जिसमें पहली बार विदेशी स्टंट डायरेक्टर्स को लिया गया था। उस बड़े बजट पे, 1 करोड़ के बजट से वो 5 करोड़ पे गई। रमेश सिप्पी जिनकी क्रिएटिविटी को लेकर सवाल खड़ा किया गया था, वो पिक्चर अब तक के इस दशक की, इस पूरे पूरे सेंचुरी की one of the biggest movies कहलाई, दैट इज शोले। इस शोले पे मैं लगभग 320 घंटे बोल सकता हूँ, क्योंकि वो पिक्चर तीन सौ, तो, तीन घंटे 20 मिनट की थी, लेकिन मैं 320 घंटे बोल सकता हूँ क्योंकि मुझे उसमें रमेश सिप्पी की वो क्रिएटिविटी दिखाई पड़ी जो आज तक हम उसको रिपीट नहीं कर पाए। तो ये थे रमेश सिप्पी। इन तीनों कहानियों में अगर आप देखें, एलन श्मिट, मधुमिता पुरी जो कि दिल्ली से आती हैं और रमेश सिप्पी जो बम्बई से थे, एक खास बात है, एक खास कनेक्टिविटी है, वो है क्रिएटिविटी। और दूसरी थी उनकी सीखने की क्षमता, to learn everything what they wanted to understand with a lot of curiosity. तो अगर हम इन तीनों कहानियों को मिलाएं तो हमें पता लगता है कि जो एजुकेशन है, जो जो हमारी सीखने की कैपेबिलिटी है, उसमें क्रिएटिविटी को हम कैसे ऐड करें। और मेरे को जब सब्जेक्ट प्रकाश जी ने दिया कि भाई तुम एजुकेशन का रोल क्रिएटिव इकोनॉमी में बोलना और तुमसे पहले प्रमथ सिन्हा आएंगे और ये सब्जेक्ट हम उनको देना चाहते थे, मैंने कहा गई भैंस पानी में, और कुछ कर नहीं सकते थे, लेकिन फिर भी पूरी कोशिश करी। मैंने प्रमथ जी की किताब भी पढ़ी थी पहले, तो मैंने जब प्रकाश जी को बताया कि वो बड़ी अद्भुत किताब भी है और इसी सब्जेक्ट पे है, इत्तेफाक से क्योंकि मेरे को पढ़ने का और सीखने का शौक़ है, मैं थोड़ा जिज्ञासु हूँ, तो सबसे पहले समझते हैं कि चलिए इन शब्दों को अलग अलग तोड़ते हैं कि एजुकेशन क्या है और क्रिएटिव और इकोनॉमी क्या है। इकोनॉमी मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप सब लोगों को पता है इकोनॉमी एक एक तरीके का एक एक एक, एक ज़रिया है आपको बिजनेसेस क्रिएट करने का, एक, एक संचार माध्यम है। बट क्रिएटिविटी क्या है? क्रिएटिविटी है फ्रीडम। जब आ, आ, जब आर्किमिडीज पानी में बैठे थे, अपने टब में नंगे थे वो, और तब उन्हें ख्याल आया कि अरे मैं बायोन्सी की थ्योरी जानता हूँ, क्योंकि वो फ्रीडम में थे। जब न्यूटन एक पेड़ के नीचे बैठे थे तो वो मज़े से हवा खा रहे थे और कुछ नहीं कर रहे थे। तब जब सर पे सेब गिरा तब उन्हें पता चला ग्रेविटी क्या होती है। और ऐसा ना जाने कितनी बार हुआ है। तो यानी क्रिएटिविटी एक फ्रीडम है, जब तक आप फ्रीडम नहीं देंगे तब तक आपको क्रिएटिविटी नहीं आएगी। तो एजुकेशन को भी हम फ्रीडम के पॉइंट ऑफ व्यू समझते हैं। मेरा मानना यह है, और जो कई और लोग भी कहते हैं, कि एजुकेशन एक बाउंडेड सिचुएशन है। जब आप केजी या क्लास वन से लेके अपना ग्रेजुएशन तक आते हैं, आप एक बाउंड स्ट्रक्चर में होते हैं। आप क्लास में आपको सुबह आना है, पहले आपको मैथ्स पढ़नी है, फिर साइंस पढ़नी है, फिर आपको सोशल साइंस पढ़नी है। लेकिन जब एजुकेशन ख़त्म होती है तब आपका जो जीवन शुरू होता है उसको लर्निंग पीरियड कहते हैं, उसको सीखने का वक्त कहा जाता है। और जो सीखने की बात है उस पर प्रमोद जी ने बड़ी अच्छी बात कही कि सीखना रुकना नहीं चाहिए। लेकिन सीखने को समझते हैं कि चलिए लर्निंग क्या होती है। पैंडमिक के टाइम पे ज़्यादा कुछ करने को नहीं था तो अलग-अलग जिज्ञासाएं आ रही थी, तो मैं अलग-अलग चीज़ें पढ़ रहा था। तब मैंने संस्कृत उठाई। संस्कृत का एक बड़ा कमाल का श्लोक मिला। मैं वो श्लोक तो नहीं आपको पूरा पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन मैं आपको उसका सार बताता हूँ। उसमें लर्निंग होती क्या है, लर्निंग के चार स्तंभ क्या होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। लर्निंग के चार स्तंभ होते हैं, यानी लर्निंग होती क्या है, जब आपको लर्निंग के लिए आपको चाहिए टाइम यानी काल। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप कुछ भी नहीं सीख सकते। मैं मेरे पास तो टाइम ही नहीं है बॉस, मैं संडे भी बिजी रहता हूँ, सैटरडे भी, सुबह भी, शाम को मुझे कभी ये करना है वो करना है, तो समय इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा आता है आपका शास्त्र, जो रिसोर्सेज हैं। फ़र्ज़ कीजिए आप कुछ सीखना चाहते हैं लेकिन आपके पास रिसोर्सेज नहीं है तो आप लर्निंग नहीं कर पाएंगे। तीसरा आता है गुरु, जो मार्गदर्शक हैं आपके, जो आपके कोच हैं। ये तीनों चीज़ें एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं लर्निंग का। ये तीनों चीज़ें हटा दें तो स्कूल, कॉलेज, किसी भी किस्म की लर्निंग या पढ़ाई नहीं हो सकती। लेकिन जो चौथी चीज़ है वो सबसे ज़रूरी है, वो है जिज्ञासा, दैट इज़ क्यूरियोसिटी। अगर आप कुछ सीखना ही नहीं चाहते हैं तो ये तीनों चीज़ें अगर आपके पास होंगी भी तो कोई फ़ायदा नहीं। और यही होता हमारे स्कूल और कॉलेज में। मुझे बचपन से बोला गया फिजिक्स पढ़ो, फिजिक्स तुम्हारी बड़ी कमज़ोर है। मुझे कभी जवाब नहीं मिला क्यों पढ़ूँ, मुझे तो समझ ही नहीं आती, क्योंकि मेरी जिज्ञासा नहीं थी। लेकिन मैं ज्योग्राफी बहुत अच्छे से पढ़ना चाहता था और मेरे को हमेशा जिज्ञासा रही, और अभी भी मेरे को ज्योग्राफी के बारे में बड़ी जिज्ञासा रहती है। लेकिन उससे, उसी की वजह से मैं ज्योग्राफी ज़्यादा पढ़ पाता हूँ। तो अगर ये चारों चीज़ों को आप कंबाइन कर देंगे तो जैसा सर ने भी कहा सुबह, श्रीपद जी ने, कि वो एक टीचर्स की एक पेडागॉजी बिल्ड कर रहे हैं, एक नया तरीका बिल्ड कर रहे हैं जिससे टीचर्स अच्छे से सिखा पाएंगे। तो मेरा मानना यह है कि हमें बच्चों से पहले अपने टीचर्स को सिखाना होगा, हमें उनकी जिज्ञासा बढ़ानी होगी। मैं कई स्कूलों में जाता हूँ जहाँ लोग मुझसे कहते हैं आप हमारे ना बच्चों को पढ़ाना सिखा दीजिए, आप बहुत किताबें पढ़ते हैं, आप इन बच्चों को पढ़ना सिखा दीजिए। मेरा जवाब होता है कतई नहीं, मैं कभी नहीं पढ़ाऊंगा बच्चों को, पहले मैं टीचर्स को पढ़ाना चाहता हूँ। क्योंकि आज हमारे समाज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर हम बच्चे जो हमें देखेंगे वही पलटेंगे, वही करेंगे, तो वो जिज्ञासा वहाँ से बिल्ड होती है। तो इसलिए क्रिएटिविटी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि जो हमारे संस्थान हैं, जो हमारे आचार्य हैं, उनकी क्यूरियोसिटी, उनके एस्टेब्लिशमेंट पे काफ़ी काम किया जाए। क्रिएटिव इकोनॉमी पे बात करें तो आज की तारीख में अमेरिका, जापान और यूरोप, जिनको हम हमेशा देखते हैं, वो लगभग 12% अपने जीडीपी, अपने एक्सपोर्ट्स का 12% कंट्रीब्यूशन सिर्फ क्रिएटिव इकोनॉमी से देते हैं। क्रिएटिव इकोनॉमी होती क्या है? बड़ा सिंपल है, जो भी आप चीज़ें क्रिएट करते हैं, जो आर्ट, डिज़ाइन, फैशन, ये सब क्रिएटिव इकोनॉमी का पार्ट है। यही नहीं, अमेरिका जो एक्सपोर्ट करता है फूड, कार और इवन सॉफ्टवेयर, उससे भी कहीं ज़्यादा जो एक्सपोर्ट करता है वो क्रिएटिव इकोनॉमी का पार्ट एक्सपोर्ट करता है, जो कि उनके लाइसेंसेज हैं, सॉफ्टवेयर्स एंड लाइसेंसेज। मैम यहाँ पे वो बताएंगे किस तरीके से एक एड इनकम इनकी कंपनी के लिए भी is a very very important aspect. तो रोल ऑफ education पे जहाँ मैं बात करूँगा और मैं अपने वक्तव्य को एक निष्कर्ष पे लेके आना चाहूँगा यहाँ से। रोल ऑफ education, जहाँ हमने बात करी, हमने समझा education क्या है, लर्निंग क्या है और इकोनॉमी क्या है। मुझे लगता है उसके तीन ही काम हैं। education, हम चाहे एनईपी पॉलिसी की बात करें या हम उसमें भाषा की बात करें या हम जो उससे आने वाले स्किल्स की बात करें, तीन बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ हैं जो कि क्रिएटिविटी को बढ़ाएंगे। पहला है करेजियस। हमें स्कूलों में बच्चों को महानता की जगह ये भी सिखाना होगा कि हम हारे कब और हार को संभाले कैसे, क्योंकि आज तक कोई किसी हार की कहानी नहीं सुनाता। हम हर जगह ये बताना चाहते हैं कि वो देखो यूनिकॉर्न बन गया, उसने बिलियन डॉलर्स बना लिए, लेकिन कभी कोई छोटे एंटरप्रेन्योर की कहानी नहीं सुनाता। वो भी सुनानी चाहिए, जिनके घर में कभी कोई फादर ने business किया हो, किसी ने उनको देखा हो मुश्किलों के साथ काम करते हुए, वो कहानियाँ बहुत ज़रूरी हैं। तो करेजियस बनाना मुझे लगता है, साहसी बनाना बच्चों को बहुत ज़रूरी होगा हमारे इस education system में क्रिएटिव बनाने के लिए। दूसरा मैंने बात करी जिज्ञासा यानी क्यूरियोसिटी की, और तीसरा बट ऑब्वियस, हमें क्रिएटिव बनाने के लिए उनको फ्रीडम देनी होगी। हमें उनको एक चीज़ के बारे में ज़रूर बताना होगा कि सवाल पूछो। सवाल पे एक चीज़ याद आती है, आप में से कितने लोग जानते हैं कि ए के बाद बी क्यों आता है, बी के बाद सी क्यों आता है, सी के बाद डी क्यों आता है? कोई मेरे को उसका जवाब दे सकता है? अच्छा, किसी ने पूछा है कभी? कितने यहाँ स्टूडेंट्स कितने लोग हैं? देखिए, एक्चुअली हाथ सबके खड़े होने चाहिए थे, <laughs> सभी स्टूडेंट्स हैं, लेकिन कभी किसी ने क्लास में पूछा कि भाई मैम आप एबीसीडी रटवा रही हैं हमें, ए के बाद बी क्यों आता है? मेरी मर्जी, मैं तो एफ लिखूंगा। आपने किया था? क्या किया था? बाहर निकाल दिया था? आउटस्टैंडिंग बना दिया था आपको उसके लिए?
मैं बहुत खुश हूँ बिटिया कि तुम इतना भी बता पाई, बहुत बढ़िया है, तालियां हो जाएं इनके लिए। बिल्कुल बड़ा कमाल है। जब मैं संस्कृत सीख रहा था तो किसी ने बोला भाई देखो हमारी भाषा इतनी बढ़िया है, उसके का के बाद खा आता है, क्योंकि तालु सिस्टम है, जैसे जैसे जठाग्नि से आपकी आवाज़, जो एनर्जी है, आवाज़ हवा के साथ मिलती है, दैट्स हाउ योर का खा गा गा इज क्रिएटेड। लेकिन ए बी सी डी के लिए किसी ने बोला नहीं नहीं ये तो ए ऐसे लग गया, बी ऐसे लग गया। लेकिन मैं आपको बता दूं ए बी सी डी में भी लॉजिक है, अगर ए बी सी डी यानी आप गाना गा रहे हैं, इसीलिए बच्चों को ए बी सी डी जल्दी याद हो जाता है क्योंकि गाना है ए बी सी डी। और अगर किसी घर में छोटा बच्चा हो तो देखिए जो सबसे पहला वीडियो उनको दिखाया जाता है आजकल मोबाइल पर, उसमें A B C D right याद रहता है। लेकिन बात करते हैं काखा गागा की। का से ही क्यों शुरू होता है? क्योंकि का जो है ये क्यूरियोसिटी यानी सवाल है। का, कब, कित्र, किम, कोथाए, हाँ, सो का से हर चीज शुरू होती है। इनफैक्ट अगर आप ग्रीक एटमोलॉजी को देखें तो उसमें भी जो व्हाट, वेयर, हाउ, व्हेन है उसमें का आता है। It all has K in it. मतलब मैं एकता कपूर का का नहीं कह रहा हूँ यहाँ पे, और ये कारण भी नहीं है कि एकता कपूर ने इसलिए का हर जगह लगा दिया होगा, बट जो का है अगर आप देखें इसी से कब, कहाँ, कैसे, तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है हमारे एजुकेशन में कि हम बच्चों को सवाल पूछने दें। क्योंकि मैंने जब कभी एक बार सवाल पूछा कि मैं ए के बाद डी लगाऊंगा, कान के नीचे पड़ा था, मुझे बाहर निकाल दिया गया था। वो शायद मेरा आखिरी सवाल रहा होगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हर जगह हम बच्चों को जिज्ञासु बनाएं और उनको सवाल पूछने दें और उनको माध्यम भी दें कि वो सवालों का जवाब ढूंढेंगे कहाँ से। और इस पूरे प्रोसेस में हमारे शिक्षक गण को भी क्यूरियस होना पड़ेगा और उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि कोई बच्चा मुझसे ऐसा सवाल पूछ सकता है जिसका जवाब मुझे भी ना पता हो। और वहाँ काम आता है आपका सोशल नेटवर्क, वहाँ काम आएगा आपका Instagram, वहाँ काम आएगा आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वहाँ काम आएगा आपका एक ग्लोबल नेटवर्क जहाँ पर सारे सवाल हैं। चैट जीपीटी भी उसका एक माध्यम है, लेकिन आपको सवाल तो सही पूछना पड़ेगा ना। सर ने पूछा मैं इंडिपेंडेंस डे पे क्या स्पीच दूं, तो सवाल था, बिल्कुल सही सवाल सवाल था, तो जवाब भी सही मिला। और उसके बाद आते हैं आपके एथिक्स कि आप बता भी दें, जैसे सर ने बता दिया। ऐसा नहीं कि जब स्पीच दे दी सबने खूब तालियां बजाई, फोटो वोटो खींच गई, तब धीमे से बताया कि देखो यार ये तो मैंने चैट जीपीटी से लिया था। यहाँ आते हैं आपके एथिक्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, और यहीं आपकी creativity with ethics will play. और uh, मुझे लगता है मैंने शायद समय का ज़्यादा उपयोग कर लिया, उसके लिए क्षमा चाहूँगा, जो कि मैंने श्रीपद जी से आज सुबह सीखा, क्योंकि एक एजुकेटर होने के नाते उन्होंने जब उसके लिए क्षमा मांगा कि मैंने थोड़ा समय ज़्यादा लिया, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और समय को बड़ा बलवान कहा गया है, तो उसी के साथ मैं इस समय को बलवान मानते हुए उस उससे क्षमा मांगता हूँ। और आप सबसे भी मैं आशा करता हूँ कि आप सब जितना क्रिएटिव हो सकते हो, जितना जिज्ञासु हो सकते हो, और इस कॉन्क्लेव में सबसे मिलिए, उनसे सवाल पूछिए। और हाँ, जो बच्चे यहाँ पे आए हैं ख़ासतौर पे, मेरी इस राय पे कल से सवाल पूछना शुरू हो जाना, ठीक है? That is very important. Thank you very much. Thank you.